सूरज की तरह चमकना है तो सूरज की तरह जलना भी पड़ेगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Rohit Pandey. तो दोस्तों, <clears throat> मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो हमारी सीरीज़ है एनसीईआरटी की, आप लोग हमें प्यार देने की ज़रूर कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, मैं आपके प्यार का इंतज़ार ही कर रहा हूँ और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि क्लास सिक्स की जो geography है मैंने सारा कंप्लीट कर दिया है। अगर आप लोगों ने हमारा क्लास सिक्स का NCERT geography का वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे के प्लेलिस्ट में जाकर वो सारी वीडियो भी देख सकते हैं, क्योंकि अगर कहीं ऐसा ना हो कि आप लोगों से वो हमारी जो क्लास सिक्स NCERT की जो सीरीज़ थी geography की वो मिस हो जाए, ताकि एग्ज़ाम में जो भी क्वेश्चन आए उन टॉपिक से वो क्वेश्चन छूट जाए। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को यह सीरीज़ काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर हमारे चैनल को आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों, आज का जो हमारा चैप्टर है, chapter number one, class six की geography कंप्लीट करने के बाद आज से मैं क्लास सेवन की geography को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। तो चलिए without time wasting video started. तो आज का जो हमारा जो टॉपिक है, जो पहला चैप्टर है क्लास सेवन का, वो है पर्यावरण। आप जान सकते हैं कि पर्यावरण हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट चैप्टर है। तो दोस्तों चलिए <clears throat> इस पर्यावरण के बारे में अधिक से अधिक जानने की कोशिश करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसके बारे में हमें बहुत कुछ जानकारियाँ दी गई हैं। तो चलिए एक एक करके इन सबको हम लोग पढ़ते हैं। लंबी छुट्टियों के बाद जब रवि स्कूल जा रहा था तब उसने कुछ कहानियाँ यहाँ पे दी गई है। इस कहानियों के माध्यम में हमें पर्यावरण के बारे में बताने की कोशिश किया जा रहा है। जैसा कि देख सकते हैं, लंबी छुट्टियों के बाद जब रवि स्कूल जा रहा था तब उसने क्या देखा कि उसके स्कूल के निकट के खेल के मैदान में खुदाई हो गई थी। वहीं एक मैदान उनके खेलने के लिए वहाँ पर था। लोगों ने बताया कि वहाँ अनेक फ्लैटों वाले एक बड़ी इमारत बनेगी। जब रवि को समझ में आया कि मुलायम घास, गेंदे के फूल एवं तितलियों वाला विशाल मैदान अब हमेशा के लिए नष्ट हो चुका है तो उसकी आँखों में आँसू छलकने लगे। उसने यह बात अपने सहपाठियों को बताई। सुबह की सभा में प्रधानाचार्य ने भी बहुत उदासी से कहा, देखो कैसे हमारा पर्यावरण बदल रहा है, कैसे हमारा पर्यावरण बदल रहा है। आप देख सकते हैं कि <clears throat> जो रवि नाम का यहाँ पे एक करेक्टर है, उसने क्या किया कि उसके जो खेल का उसका मैदान था वो वहाँ पे खुदाई हो, हो रही थी और वो जो खेल का मैदान मुलायम घासों वाले जो मैदान था वो हमेशा के लिए नष्ट हो चुका था। ये सब कुछ देखकर जो प्रधानाचार्य थे स्कूल के, उसने कहा कि देखो हमारा पर्यावरण किस तरीके से बदल रहा है।
कक्षा में पहुंचकर रवि ने अपने शिक्षक से पूछा, पर्यावरण सर क्या है? पर्यावरण क्या है? जो कुछ भी आप अपने आसपास देखते हो सब पर्यावरण है। किसने बताया? शिक्षक ने कहा। स्टूडेंट ने पूछा कि पर्यावरण क्या है, तो शिक्षक ने जवाब दिया कि जो कुछ भी आप अपने आसपास देखते हो वो सब पर्यावरण ही है। रवि कहने लगा, इसका अर्थ है स्कूल, भवन, मेज, कक्षा में रखी कुर्सियाँ, यहाँ तक कि खुला मैदान, सड़क, कूड़ा करकट। मेरे दोस्त, ये सभी हमारे पर्यावरण के ही अंग हैं, ये सब पर्यावरण है। हाँ, शिक्षक ने कहा, लेकिन जरा रुको। कूड़ा करकट, मेरे दोस्त, ये सभी हमारे पर्यावरण के अंग हैं। हाँ, शिक्षक ने जवाब दिया कि हाँ, लेकिन जरा रुको, कुछ वस्तुओं का निर्माण प्रकृति ने किया है। कुछ वस्तुओं का निर्माण जो है वो प्रकृति ने किया है, जैसे पर्वत, नदियाँ, पेड़, प्राणी, जबकि अन्य का निर्माण मानवों ने किया है। जिसका निर्माण प्रकृति ने किया है उसे प्राकृतिक पर्यावरण कहते हैं, लेकिन जिन वस्तुओं का निर्माण मानवों ने किया है उन्हें मानव निर्मित पर्यावरण कहा जाता है। जैसे मानवों ने सड़क बनाई, कार बनाई, कपड़े बनाई, किताब बनाई, ये सब भी क्या है? मानव निर्मित पर्यावरण के ही अंग हैं। उसके बाद अब दो अब दो दो छात्र मिलकर कार्य कीजिए। अपने निकट बैठे सहपाठी के साथ मिलकर प्रकृति एवं मानव निर्मित वस्तुओं की सूची बनाइए। ये आप लोगों का एक महत्वपूर्ण काम है। आप लोग अगर ये सारी चीज़ें नियम को फॉलो करते चलेंगे तो आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। रवि, परमजीत, जस्सी, मुस्तफ़ा, आशा सभी यह सूची बनाने के लिए उत्सुक थे। इकबाल ने पूछा, हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है? इकबाल ने क्या पूछा कि हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है? शिक्षक ने उत्तर दिया, ऐसा हमारी ज़रूरतों के कारण होता है। जाहिर सी बात है, अगर हमें खाने के लिए अन्न और पहनने के लिए कपड़े या फिर किसी भी ज़रूरत की सामग्री उपलब्ध नहीं हो पाएगी तो हम जाहिर सी बात है कि हम अपने पर्यावरण के साथ छेड़खानी करना शुरू कर देते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे पर्यावरण के बारे में बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी दी गई है, आप इसको पढ़ सकते हैं। जैसे पर्यावरण हमारे जीवन का मूल आधार है। यह हमें सांस लेने के लिए हवा, पीने के लिए जल, खाने के लिए भोजन एवं रहने के लिए भूमि प्रदान करता है। ये सभी क्या है? हमारे पर्यावरण का मूल आधार है। मानव इस प्राकृतिक पर्यावरण में कैसे परिवर्तन करता है? कार का धुआं वायु को प्रदूषित करता है, पानी को पात्र में एकत्रित किया जाता है, भोजन को बर्तनों में परोसा जाता है और भूमि पर कारखानों का निर्माण होता है।
मानव कार, मिल, कारखाने एवं बर्तन निर्माण करता है। इस प्रकार मानव प्राकृतिक पर्यावरण में परिवर्तन करता है। अपने ज़रूरतों के आधार पर पर्यावरण में छेड़खानी मानव करता है, जो हमारे विनाश का एक महत्वपूर्ण कारण है। अगर पर्यावरण, दोस्तों जरा इस बात को लेकर आप सोचिए कि अगर हम पर्यावरण, हमारा पर्यावरण ही नहीं रहेगा, पर्यावरण ही नष्ट हो जाएगा, हम पेड़ पौधों जंगलों की कटाई करके वहाँ पे ऊंचे ऊंचे इमारत, भवन, कारखाने, बिल्डिंग इत्यादि का निर्माण कर देंगे। अगर पेड़ पौधे हमें हमें सांस ही नहीं मिल पाएगी, हमें शुद्ध ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी, तो क्या हम जीवित रह पाएंगे? नहीं। अगर पृथ्वी से पानी की उपलब्धता नहीं हो पाएगी, पानी हम नहीं, पानी पीने के लिए या पानी के जो भी जो भी उसके उपयोग हैं, अगर हमको पानी की ज़रूरत नहीं मिल पाएगी, पानी की ज़रूरत पूरी नहीं हो पाएगी, तो क्या हम जीवित रह पाएंगे? नहीं। यह हमारे देश के लिए और हमारे लिए बहुत ही उत्सुकता वाली बात है और इसको हम लोगों को इन सारे चीज़ों को समझना चाहिए ताकि आने वाली जो पीढ़ी है उनके लिए भी इन सब चीज़ों का हम लोग सीमित मात्रा में उपयोग कर उनके लिए भी उपयोग करने लायक रहने दें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ कितना महत्वपूर्ण, यहाँ पे बताया गया है पर्यावरण के घटक, पर्यावरण के घटक के बारे में यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा है। पर्यावरण के तीन घटक होते हैं। एक तो आप लोगों को मैंने बताया भी, मानव निर्मित पर्यावरण, मानव निर्मित जिस जिसका निर्माण मानव ने किया है, मानव मानव के ये भी एक घटक हैं। प्राकृतिक, ये पर्यावरण के महत्वपूर्ण तीन घटक है। आप देख सकते हैं प्राकृतिक की बात की जाए तो प्राकृतिक में हमारा जलमंडल आता है, वायुमंडल आता है और स्थल मंडल आता है, और इन तीनों को मिला के एक हमारा जो मंडल बनता है उसे हम कहते हैं जैवमंडल। दोस्तों आप देख सकते हैं कितना महत्वपूर्ण बातें बताई गई हैं। अगर मानव की बात की जाए तो मानव भी एक पर्यावरण का घटक है, जिसमें एक व्यक्ति, एक व्यक्ति के द्वारा एक परिवार, और परिवार से क्या बनता है, समुदाय बनता है, समुदाय से फिर क्या बनता है, अन विभिन्न भिन्न प्रकार के धर्म बनते हैं, और इनसे क्या बन, शैक्षिक होता है, आर्थिक, शैक्षिक, आर्थिक और राजनीतिक स्थिति, ये सभी पर्यावरण के क्या हैं, घटक हैं। अगर हम मानव निर्मित की बात करें तो मानव इमारत का निर्माण करता है, पार्क का निर्माण करता है, पुल बनाता है, सड़क बनाता है, स्मारक बनाता है और उद्योग धंधे इत्यादि मानव द्वारा निर्मित ये पर्यावरण के घटक हैं। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। इन सारी चीज़ों को हमें समझना अति आवश्यक है। आप देख सकते हैं जीवी अजीवी पर्यावरण दो प्रकार का बताया गया है। जीवी क्या होता है? जीवी की बात करें अगर हम तो सजीव प्राणियों का संसार जैसे पादप और जंतु, ये जै जैवीय पर्यावरण में आते हैं। अजैविक की बात करें तो निर, निर्जीव पदार्थों का संसार जैसे स्थल, ये हमारे अजैवीय पर्यावरण में आते हैं।
ऊपर के वार्तालाप से आप समझ गए होंगे कि किसी भी जीवित प्राणी के चारों ओर पाए जाने वाले लोग, स्थान, वस्तुएँ एवं प्रकृति को पर्यावरण कहते हैं। पर्यावरण किसे कहा जाता है? ऊपर के वार्तालाप से आप समझ गए होंगे कि किसी भी जीवित प्राणी के चारों तरफ, किसी भी जीवित प्राणी के चारों ओर पाए जाने वाले लोग, स्थान, वस्तुएँ, ये सभी प्रकृति को पर्यावरण कहते हैं, इन सारी चीज़ों को। यह प्राकृतिक एवं मानव निर्मित परिघटनाओं का मिश्रण होता है। यह प्राकृतिक और मानव निर्मित परिघटनाओं का क्या होता है? मिश्रण होता है। प्राकृतिक पर्यावरण से पृथ्वी पर पाई जाने वाली जीवीय एवं अजीवीय दोनों परिस्थितियाँ सम्मिलित हैं। प्राकृतिक पर्यावरण की बात करें तो प्राकृतिक पर्यावरण में जैवीय और अजैवीय दोनों प्रकार के परिस्थितियाँ सम्मिलित हैं। <clears throat> जबकि मानवीय पर्यावरण में मानव की, मानवीय पर्यावरण में मानव मानव की परस्पर क्रियाएँ, उनकी गतिविधियों एवं उनके द्वारा बनाई गई रचनाएँ सम्मिलित होती हैं। थोड़ा सा बातें हम प्राकृतिक पर्यावरण की करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं environment के बारे में बताया गया है। पर्यावरण यानी environment शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच शब्द एनवायरोनेर या एनवायरोनेर से हुई है, जिसका अर्थ होता है पड़ोस। ये शब्द की उत्पत्ति महत्वपूर्ण छोटे छोटे बॉक्स में ये महत्वपूर्ण शब्द दिए गए होते हैं जो हमारे किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी उपयोगी साबित हो सकते हैं। देखिए, प्राकृतिक पर्यावरण की बात करें तो प्राकृतिक पर्यावरण में बताया गया है दोस्तों की भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे एवं जीव जंतु मिलकर, भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे एवं जीव जंतु मिलकर प्राकृतिक पर्यावरण बनाते हैं। स्थल मंडल, जलमंडल, वायुमंडल एवं जैवमंडल से आप पहले से ही परिचित होंगे। आप जान सकते हैं कि आप लोगों को मैं बहुत अच्छे तरीके से बताया था कि जलमंडल क्या होता है, स्थल मंडल क्या होता है, वायुमंडल क्या होता है, और इन तीनों से मिला मिलकर जब बनता है, तीनों जब मिलते हैं आपस में तो वे जैवमंडल का निर्माण करते हैं। आप इन सारी चीज़ों से बखूबी परिचित हैं। आइए अब हम इनके संबंध में कुछ और तथ्यों की जानकारी प्राप्त करते हैं। पृथ्वी की ठोस पर्पटी या कठोर, पृथ्वी की ठोस पर्पटी या कठोर ऊपरी परत को हम क्या कहते हैं? स्थल मंडल कहते हैं, जैसा कि मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ। यह यह चट्टानों एवं खनिजों से बना होता है। जो स्थल मंडल होता है वो चट्टानों और खनिजों से मिलकर बना होता है। यह मिट्टी एवं मिट्टी की पतली परत से ढका रहता है। मिट्टी की पतली परत से यह ढका होता है। यह पहाड़, पठार, मैदान, घाटी आदि जैसी विभिन्न स्थलाकृतियों वाला विषम धरातल होता है। विषम धरातल कहने का मतलब है कि कहीं पे पहाड़ है तो कहीं पे पठार है तो कहीं पे मैदान है और कहीं पे घाटियाँ हैं। मतलब एक जैसा या एक समान कहीं भी स्थलाकृति नहीं है। भिन्न भिन्न स्थलाकृति होने के कारण इसे हम विषम धरातल भी कह सकते हैं। स्थलाकृतियाँ महाद्वीपों के अलावा महासागर की सतह पर भी पाई जाती हैं। स्थलाकृतियाँ जो होती हैं महाद्वीपों में तो पाई ही जाती हैं, लेकिन महाद्वीपों के अलावा महासागर में भी पाई जाती हैं। स्थल मंडल का वह क्षेत्र जो हमें वन, कृषि एवं मानव बस्तियों के लिए भूमि, पशुओं को चरने के लिए घास, अगर देखे जाए तो स्थल मंडल वह क्षेत्र है जो हमें वन, कृषि एवं मानव बस्तियों के लिए भूमि प्रदान करता है, जबकि पशुओं के चरने के लिए घास स्थल प्रदान करता है। यह खनिज संपदा का भी एक महत्वपूर्ण स्रोत है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्रोत होता है हमारा स्थल मंडल। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पर्यावरण के क्षेत्र को बताया गया है। जैसे हमारा पर्यावरण का क्षेत्र जलमंडल, वायुमंडल, स्थलमंडल और इन तीनों से मिलकर बना होता है हमारा जैवमंडल। जैवमंडल में ये तीनों क्षेत्र शामिल हो जाते हैं दोस्तों। दोस्तों आप लोगों को ये जानना बहुत आवश्यक है। जल के क्षेत्र को जलमंडल कहते हैं। हम जल का जो क्षेत्र होता है, जैसे महासागर, नदियाँ, जितने भी जल का क्षेत्र है उनसे मिलकर बना हमारा जलमंडल कहते हैं। आप सभी जानते हैं कि हमारे पृथ्वी में दो तिहाई भाग, हमारी पृथ्वी पर दो तिहाई भाग जल से घिरा हुआ है, जिसे हम क्या कहते हैं, जलमंडल कहते हैं। यह जल के विभिन्न स्रोतों, यह जल के विभिन्न स्रोतों जैसे नदी, झील, समुद्र, महासागर इत्यादि जैसे विभिन्न जलाशयों से मिलकर बनता है। यह सभी प्राणियों के लिए बहुत आवश्यक है। जल हमारे सभी प्राणियों के लिए, चाहे पशु हो, चाहे जानवर हो, चाहे मानव हो, चाहे पेड़ पौधे हो, सभी प्राणियों के लिए जल बहुत आवश्यक होता है। पृथ्वी के चारों ओर फैली वायु की पतली परत को हम वायुमंडल कहते हैं। अगर पृथ्वी के चारों तरफ की बात करें तो पृथ्वी के चारों तरफ फैली वायु के विभिन्न परतों को या वायु के पतली जो परत है उसको ही हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग वायुमंडल कहा जाता है।
पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अपने चारों ओर के वायुमंडल को थामे रखता है। पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो अपने चारों तरफ वायुमंडल को बांधे रखता है अपने आकर्षण के द्वारा। आप देख सकते हैं कि यह सूर्य की झुलसाने वाली गर्मी एवं हानिकारक किरणों से भी हमारी रक्षा करता है। सूर्य, आप सभी जानते हैं कि सूर्य के सतह का तापमान की बात करें तो 6000 डिग्री सेंटीग्रेड सतह में तापमान होता है। लेकिन आप समझ सकते हैं कि इतनी तेज गर्मी और इतना तापमान अधिक होने के कारण भी हमारे पृथ्वी पे जो हानिकारक पदार्थ होते हैं, जो हानिकारक किरणें होती हैं, उनको रोकने का काम हमारा वायुमंडल ही करता है, जिससे हमारे शरीर की और हमारी रक्षा हो सके। इसमें कई प्रकार की गैस, धूल कण एवं जलवाष्प उपस्थित रहते हैं, जो हमारे वायुमंडल में, वायु में उपस्थित होते हैं। वायुमंडल में परिवर्तन होने से मौसम एवं जलवायु में भी परिवर्तन होता है। जैसे ही वायुमंडल में परिवर्तन होता है, हमारे मौसम में भी परिवर्तन होता है और जलवायु भी बदल जाती है। पादप एवं जीव जंतु मिलकर जैवमंडल या सजीव संसार का निर्माण करते हैं। पादप या जीव जंतु मिलकर हमारे सजीव संसार का या जैवमंडल का निर्माण करते हैं। यह पृथ्वी का वह संकीर्ण क्षेत्र है, यह पृथ्वी का वह संकीर्ण क्षेत्र है जहाँ पे स्थल, जल, वायु तीनों मिलकर जैवमंडल का निर्माण करते हैं और जीवन को संभव बनाते हैं। आइए परितंत्र के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। परितंत्र के बारे में एनसीईआरटी में बताया गया है कि परितंत्र वह तंत्र है जिसमें समस्त जीवधारी आपस में एक दूसरे के साथ तथा पर्यावरण के उन भौतिक एवं रासायनिक कारकों के साथ परस्पर क्रिया करते हैं जिसमें वे निवास करते हैं। ये सब ऊर्जा और पदार्थ के स्थानांतरण के द्वारा संबंध है। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ चीज़ें छूट गई थी। स्कूल जाते समय आसमान को देखें, ध्यान दें कि दिन कैसा है, वर्षा हो रही है, आसमान में बादल है, तेज धूप है या कोहरा इत्यादि। ये सारी चीज़ें दी गई है, इनको आप पढ़ लिया करिए। देखिए यहाँ पे परितंत्र के बारे में कुछ चीज़ें बताई गई है। रबी की कक्षा के एक एनसीसी कैंप में जेस्ती ने आश्चर्य से कहा, क्या कहा कि कितनी मूसलाधार वर्षा हो रही है, इसमें इससे मुझे अपना केरल याद आ गया, इससे मुझे अपना केरल याद आ गया। तुम सबको आ, आकर देखना चाहिए कि कैसे हरे भरे खेतों एवं नारियल के बगानों में लगातार बारिश होती रहती है। तभी जैसलमेर के रहने वाले हीरा ने आश्चर्य से कहा, क्या कहा, हमारे यहाँ वर्षा होती ही नहीं है, हमारे यहाँ वर्षा तो होती ही नहीं है, हमें तो दूर दूर तक केवल कीकर एवं रेत ही नजर आती है, सूखा और रेत ही नजर आती है, लेकिन वहाँ ऊँट भी तो मिलते हैं। रवि ने कहा कि वहाँ ऊँट भी तो मिलते हैं। आप देख सकते हैं कि जो दोस्त हैं वो अपने अपने क्षेत्र की और अपने अपने प्रदेश की बातें कह रहे हैं। हीरा ने कहा, ऊँट तो मिलेंगे ही, जब तुम हमारे रेगिस्तान आओगे तो तुम्हें सांप, छिपकली और अनेक कीट भी देखने को मिल सकते हैं या मिलेंगे। रवि हैरत में पड़ गया। विभिन्न स्थानों पर पाए जाने वाले जीव जंतु, वनस्पति एवं लोग के रहन सहन के तरीके इतने भिन्न क्यों होते हैं? क्या सभी का एक दूसरे के साथ संबंध है? बिल्कुल, बहुत संभव, बहुत संबंध है। शिक्षक ने क्या कहा? बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल संबंध एक दूसरे से है। सभी पेड़ पौधे, जीव जंतु एवं मानव अपने आस पास के पर्यावरण पर आश्रित होते हैं। सभी मानव, जीव जंतु, पेड़ पौधे वह क्या होते हैं? अपने आस पास के पर्यावरण पे ही निर्भर होते हैं। वे एक दूसरे पर भी आश्रित हैं। जीवधारियों का आपसी एवं अपने आसपास के पर्यावरण के बीच संबंध ही क्या कहलाता है? परितंत्र कहलाता है। अधिक वर्षा वाले वन, घास स्थल, रेगिस्तान, पर्वत, झील, नदियाँ, महासागर एवं छोटे से ताल का भी एक परितंत्र हो सकता है और बिल्कुल होता है। क्या आपको लगता है कि जिस पार्क में रवि एवं उसके मित्र खेलते थे वह भी एक परितंत्र बनाता था? बिल्कुल सही बात है दोस्तों। वस्तु विनिमय क्या होता है? प्रत्येक वर्ष पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हमारे किसी भी एग्जाम के लिए बहुत उपयोगी साबित हो सकता है। वस्तु विनिमय पद्धति के बारे में बात करें तो यह वस्तुओं की अदला बदली को ही का व्यापार है। वस्तु विनिमय पद्धति का मतलब कि आप बाजार जाते हैं सब्जी लेने, तो सब्जी आप खरीदते हैं, उसके बदले में आप पैसे देते हैं, वही होता है वस्तु विनिमय। मतलब किसी वस्तु के बदले किसी वस्तु को देना जिसके, जिसकी उसको आवश्यकता है। हमको जैसे सब्जी की आवश्यकता है और जो दुकानदार है उसको पैसे की आवश्यकता है, तो वस्तुओं की अदला बदली हो रही है, इसी को कहते हैं वस्तु विनिमय पद्धति। यहाँ पे देखा जाए मानवीय पर्यावरण के बारे में बताया गया है। मानवीय पर्यावरण क्या होता है इसके बारे में भी हम लोग पढ़ लेते हैं। मानव अपने पर्यावरण के साथ पारस्परिक क्रिया करता है। मानव अपने पर्यावरण के साथ पारस्परिक क्रिया करता है और उसमें अपनी आवश्यकता के अनुसार क्या करता है? परिवर्तन करता है। मानव अपने पर्यावरण के साथ पारस्परिक क्रिया करता है और उसमें अपनी आवश्यकता के अनुसार क्या करता है? वह उसमें परिवर्तन करता है। प्रारंभिक मानव ने स्वयं को प्रकृति के अनुरूप बना लिया था।
जो प्रारंभिक मानव था, उसने क्या किया? उसने स्वयं को प्रकृति के अनुरूप बना लिया था। उनका जीवन सरल था एवं आसपास की प्रकृति से उनकी आवश्यकताएँ पूरी हो जाती थी। समय के साथ कई प्रकार की आवश्यकताएँ बढ़ी। मानव ने पर्यावरण के उपयोग और उनमें परिवर्तन करने के कई तरीके सीख लिए। उसने फ़सल उगाना, पशु पालना एवं स्थायी जीवन जीना सीख लिया। पहिए का आविष्कार हुआ। आवश्यकता से अधिक अन्न उपजाया। उसके बाद गया, वस्तु विनिमय पद्धति का विकास हुआ। व्यापार आरंभ हुआ एवं वाणिज्य का विकास हुआ। औद्योगिक क्रांति से बड़े पैमाने पर उत्पादन प्रारंभ हुआ। औद्योगिक क्रांति से क्या हुआ? बड़े पैमाने पर उत्पादन प्रारंभ हुआ। कल कारखाने का विकास हुआ। कई महत्वपूर्ण कारखाने लगाए गए जिससे उत्पादन में काफ़ी गति मिली। परिवहन तेज गति से प्रारंभ हुआ। सूचना क्रांति से पूरे विश्व में संचार सहज और द्रुत हो गया। क्या आप जानते हैं कि आप गर्मी में रसीला तरबूज एवं सर्दी में भुनी हुई मूंगफली खाना पसंद करते हैं? प्राकृतिक एवं मानवीय पर्यावरण के बीच सही संतुलन होना बहुत आवश्यक है। आप दोस्तों समझ समझ सकते हैं कि प्राकृतिक पर्यावरण और मानवीय पर्यावरण के बीच सही संतुलन होना अति आवश्यक है। मानव को पर्यावरण के साथ समरसता से रहने एवं उसका उपयोग सीखना चाहिए। रवि की कक्षा में मिजोरम की एक लड़की है नूरी। वह अक्सर वह अक्सर अपने स्थान की हरियाली की बात करती रहती है। खेल का मैदान नष्ट होने के कारण रवि को उदासी देखकर नूरी ने उसे आने वाली छुट्टियों में अपने घर मिजोरम आने के आने के लिए कहा। रवि के शिक्षक ने सभी बच्चों से कहा कि छुट्टियों में वे जिन स्थानों पर जाएँगे, वहाँ के भूदृश्य, घरों एवं लोगों के क्रियाकलापों को चित्र बनाकर लाएँगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, इसी के साथ हमारा ये चैप्टर जो है वो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को इस चैप्टर में मिला होगा। दोस्तों, इसी के साथ कुछ अभ्यास प्रश्न भी दिए गए हैं, इनको भी हम देख लेते हैं। परितंत्र क्या होता है, आपको बता दिया गया है कि परितंत्र क्या होता है। प्राकृतिक पर्यावरण से आप क्या समझते हैं? प्राकृतिक पर्यावरण जैसे पेड़ पौधे, पर्वत, मैदान, ये जिस, जिसका निर्माण प्रकृति ने किया है उसको प्राकृतिक पर्यावरण कहते हैं। पर्यावरण के प्रमुख घटक कौन-कौन से हैं? पर्यावरण के तीन घटक हैं, मानव, मानव निर्मित और हमारा प्रकृति।
मानव निर्मित पर्यावरण के चार उदाहरण दीजिए। मानव निर्मित पर्यावरण में पुल, सड़क, पुल हो गया, सड़क हो गया, नहरें हो गई, ये सभी क्या हैं? ये मानव निर्मित पर्यावरण के चार उदाहरण हैं। स्थल मंडल क्या होता है? आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं स्थल मंडल क्या होता है। जीवीय पर्यावरण के दो प्रमुख घटक बताइए, ये भी आप अच्छी तरीके से जानते हैं। जैवमंडल क्या होता है? ये भी आप जानते हैं। पर्यावरण, वायुमंडल और जलमंडल तीनों को मिलाने पर क्या बनता है? जल, जैवमंडल, जलमंडल, वायुमंडल, स्थलमंडल, तीनों को मिला देंगे तो जैवमंडल का निर्माण होगा। इनमें से कौन सा प्राकृतिक परितंत्र नहीं है? प्राकृतिक परितंत्र कौन है? मरुस्थल है, वन है, ताल नहीं है। इनमें से कौन सा मानवीय पर्यावरण का घटक नहीं है? स्थल, धर्म, समुदाय। इसमें मानवीय पर्यावरण, इनमें से कौन सा मानवीय पर्यावरण का घटक नहीं है? तो मानवीय पर्यावरण का घटक कौन सा नहीं है? स्थल नहीं है। इनमें से कौन सा मानव निर्मित पर्यावरण है? पहाड़, समुद्र, सड़क। सड़क है। इनमें से कौन सा पर्यावरण के लिए खतरा है? पादप वृद्धि ये खतरा है, जनसंख्या वृद्धि, फसल वृद्धि। जनसंख्या वृद्धि क्या है? मानवीय पर्यावरण के लिए खतरा है। स्तंभों को मिलाकर सही जोड़े बनाइए। जैवमंडल, जैवमंडल क्या होता है? वह संकीर्ण क्षेत्र जहाँ स्थल, जल, वायु पारस्परिक क्रिया करते हैं, तो जैवमंडल हो जाएगा। वायुमंडल क्या होता है? पृथ्वी को घेरने वाली वायु की पतली परत। जलमंडल क्या होगा? पृथ्वी गुरुत्वाकर्षण पर हमारे आसपास का क्षेत्र। जलमंडल, जीवों एवं उनके परिवेश के बीच संबंध, पर्यावरण, ये सभी आप जानते हैं, सभी को आपने पढ़ा है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, और आप लोगों को बहुत बहुत बधाइयाँ, ऑल the best. आप लोगों ने N C E R T class six की geography कंप्लीट कर लिया है और मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो सीरीज काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों।